Hello everyone, welcome to Logic Pathshala channel. आज हम देखेंगे static GK में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और इसका रहेगा Part-3। इसके पहले दो पार्ट आ चुके हैं जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस लेक्चर का pdf आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, उसका भी डिस्क्रिप्शन आपको, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया गया है। So let's begin the session. Question number 1 is in which state is the Chilka lake located? तो जो आपकी चिल्का लेक है ये कौन सी स्टेट में है? तो ये देखने को मिलेगी आपको ओडिशा में। ओडिशा की कैपिटल क्या है? तो वे है भुवनेश्वर। बात करें ओडिशा की तो यहाँ पे जो 3 न्यू रामसर साइट्स बनी हैं वह कौन-कौन सी हैं? तो वे है आपकी तमपरा लेक, एक है आपका हीराकुड रिजर्वायर और एक है आपकी अंशुपा लेक। ठीक है, और टोटल रामसर साइट्स कितनी हैं इंडिया में? तो वे हैं 75 और सबसे ज़्यादा है तमिलनाडु में। Question number 2 is which bird is considered as a symbol of peace in India? तो ये कौन सा बर्ड है? तो इसका आंसर रहेगा आपका option B. Next question is who build the rock garden in Chandigarh? तो ये किसके द्वारा बनाया गया है? तो ये बनाया गया है नेक चंद के द्वारा। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन ए। रॉक गार्डन है आपका चंडीगढ़ में और जो आपका चंडीगढ़ है तो इसको किसने डिज़ाइन किया है चंडीगढ़ को? तो वे किया है ली कॉर्ब्यूजर ने। ठीक है, और पेपर में ये बहुत बार पूछा भी गया है। Question number fourth is where is the headquarter of International Monetary Fund located? तो कहाँ पे देखने को मिलेंगे इसके हेडक्वार्टर? तो वे हैं वॉशिंगटन में। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन डी। जो आपका I am है, I am F है, इसकी फॉर्मेशन कब हुई है? तो वे हुई है 27 दिसंबर 1945 में। बात करें इसके मैनेजिंग डायरेक्टर की तो वे कौन है? तो वे हैं क्रिस्टी-, क्रिस्टलिना जॉर्जिया। और इसकी एमडी कौन है इस टाइम पे, डिप्टी एमडी, तो वे हैं गीता गोपीनाथ। बात करें इसके चीफ इकोनॉमिस्ट की तो वे कौन है? तो वे हैं पेरी ओलिवियर। ठीक है। Question number six is which of the following rights is given in article 21? तो आर्टिकल 21 में आपको कौन से राइट्स देखने को मिलेंगे? तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन डी। ठीक है, right to life. Question number 7 is from where was equality before law taken in India? तो ये कहाँ से लिया गया है? तो ये लिया गया है ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन डी। ठीक है।
Next question is how many fundamental rights are mentioned in Indian constitution? तो एट प्रेजेंट कितने फंडामेंटल राइट्स राइट्स हैं? तो वे हैं आपके सिक्स। पहले हुआ करते थे सात, एक था उसमें राइट टू प्रॉपर्टी, वे अब बन गया है आपका लीगल राइट। तो जो आपके ये छः फंडामेंटल राइट्स हैं ये कौन-कौन से हैं? तो ये है right to equality article 14 to 18, right to freedom article 19 to 22, right against exploitation article 23-24, right to freedom of religion article 25-28, cultural and educational rights रहेंगे आपके आर्टिकल 29 एंड 30 में, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज आता है आपका आर्टिकल 32 में, और इसे हम कहते हैं heart and soul of the constitution, जो आपका राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज है। Question number ninth is on what date did India get the status of jurisdiction dominion status? तो कब मिला है इंडिया को ये स्टेटस? तो ये हुआ है आपका 15 अगस्त 1947। तो इसका आंसर रहेगा आपका option B. Question number tenth is socialism is basically whose movement? तो किसकी मूवमेंट है ये सोशलिज्म? तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन डी, वर्कर्स। ठीक है। Question number eleventh is who was the first Indian to become a member of the British Parliament? तो कौन है जो पहले बन, सबसे पहले मेंबर बने हैं ब्रिटिश पार्लियामेंट में? तो इसमें से आपका कौन सा आंसर रहेगा? तो ये हैं आपके दादा भाई नौरोजी। इन्हें और क्या कहा जाता है? Grand old man of India. ठीक है। Dadabhai Naoroji of Bombay Parsi origin was the first Indian to be elected to the parliament in Britain. और जो नारोजी हैं ये कब गए थे ब्रिटेन में? 1885 में। ठीक है। Question number twelfth is where was the royal court held to issue the Queen proclamation in November 1858? तो ये कहाँ देखने को मिला था? तो ये आपका, तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन डी, इलाहाबाद। ठीक है। Question number 13 is Palitana temple is located near which of the following cities? तो ये आपको कौन सी सिटी में देखने को मिलेगा टेम्पल? तो ये देखने को मिलेगा भावनगर, जो कि कहाँ पे है आपका? गुजरात के अंदर। और जो आपकी पहली बालिका पंचायत है ये कहाँ पे देखने को मिलेगी? तो ये देखने को मिलेगी आपको Dutch district of Kutch district of, ये है आपका कच्छ डिस्ट्रिक्ट ऑफ गुजरात। ठीक है। तो ये आपकी पहली बालिका पंचायत यहाँ पे देखने को मिलेगी। Question number 14 is National Institute of Nutrition is a research institute located in which state? तो ये कहाँ पे देखने को मिलेगा आपको? तो ये देखने को मिलेगा आपको हैदराबाद के अंदर, तेलंगाना में। ठीक है। तो यहाँ पे आएगा आपका तेलंगाना। और तेलंगाना में कौन सा फेस्टिवल मनाया जाता है? बोनालू फेस्टिवल। ठीक है।
Question number 15 is where is Humayun's tomb located? तो ये कहाँ पे है? तो ये है दिल्ली के अंदर। हुमायूं नामा किसने लिखा था? तो वे लिखा था गुलबदन बेगम ने, ठीक है, और ये पेपर में बहुत बार पूछा भी गया है। Question number 16 is where is bee, what is bee keeping called? तो जहाँ पे मधुमक्खी का पालन करते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है एपीकल्चर। तो इसका आंसर रहेगा आपका option B. Next question is who was the founder of Mughal empire in India? तो कौन है इसके फाउंडर? तो वे हैं बाबर। बाबर ने कौन सी लड़ाई लड़ी थी आपकी? फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत, ठीक है। किस किस के बीच में देखने को मिली थी? इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में। और कब हुई थी ये? 1526 में। और भी बहुत सी लड़ाइयाँ लड़ी हैं बाबर ने, ठीक है। Question number 18 is in which year did Annie Besant establish the Home Rule League in India? तो कौन से ईयर में इन्होंने इंडिया में इस्टेब्लिश करी है होम रूल लीग? तो ये करी है इन्होंने 1916 में, और कहाँ पे करी है? मद्रास में, ठीक है। और एनी बेसेंट जो है आपकी, ये फर्स्ट वीमेन है जो आपकी आईएनसी की प्रेसिडेंट बनी है। और अगर पूछा जाए पेपर में पहली वीमेन, इंडियन वीमेन जो आईएनसी की प्रेसिडेंट बनी है, तो वे हैं सरोजनी नायडू, ठीक है। और वैसे जो पहली वीमेन बनी है वे हैं Annie Besant. Question number 19 is in which article the prohibition of child labour is mentioned? तो कौन से आर्टिकल में लिखा गया है? तो ये लिखा गया है आर्टिकल 23 में। तो इसका आंसर रहेगा आपका option D. Next question is in which article the provision of emergency is mentioned? Emergency के बारे में कौन से आर्टिकल में लिखा गया है? तो आपके पास ये चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो जैसे कि इसमें पूछा गया है इमरजेंसी, तो मेंशन नहीं किया कौन सी इमरजेंसी, तो आप इसमें लेके चलेंगे नेशनल इमरजेंसी। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन सी, ठीक है। Question number 21 is who created the concept of world wide web? तो ये किसने किया है? तो ये किया है कंसेप्ट क्रिएट टिम बर्नर्स ली ने। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Question number 22 is what causes a person to get hurt by stumbling on a stone? तो इसका आंसर रहेगा आपका option C, that is reaction forces. तो जैसे कि न्यूटन का थर्ड लॉ क्या कहता है, to every action there is an equal and opposite reaction. Next question is which of the following is the state which does not share a border with Myanmar? तो कौन सी स्टेट है जो शेयर नहीं करती बॉर्डर म्यांमार के साथ? तो जो नहीं करती शेयर वे है आपकी असम, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड। ये आपकी बॉर्डर शेयर करती है म्यांमार के साथ। म्यांमार को पहले क्या कह के बुलाया जाता था? तो इसे कहते थे पहले Burma.
Question number twenty fourth is which of the following place is closest closest to Tora Bora? तो ये कौन सी प्लेस है जो इसके क्लोज है? तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन सी कश्मीर में, ठीक है। Question number twenty fifth is Ghadar was the party's headquarter. तो जो गदर पार्टी थी इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे थे? तो वे थे सैन फ्रांसिस्को। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन डी। और गदर पार्टी के जो हेड थे वे कौन थे? तो वे थे, जो इसके प्रेसिडेंट थे वे थे आपके सोहन सिंह भाकना, ठीक है। और जो इसके और गदर पार्टी के लीडर कौन थे? तो वे थे लाला हरदयाल, ठीक है। Now moving to next question, who declared Swaraj is my birth right and I will take it? तो ये किसने कहा था? तो ये कहा था बाल गंगाधर तिलक ने। और बाल गंगाधर तिलक को क्या कहा जाता है? लोकमान्य तिलक भी कहा जाता है। जो बाल गंगाधर तिलक हैं ये अपने पॉलिटिकल गुरु किसे कहते हैं? तो ये कहते हैं स्वामी विवेकानंद जी को, ठीक है। और जो स्वामी विवेकानंद जी हैं ये इनके नाम पे जब इनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है ट्वेल्थ ऑफ जैन को, तो उस दिन मनाया जाता है national youth day. Question number twenty seven is who built Akal Takht? तो जो अकाल तख्त है ये किसने बनाया है? तो ये बनाया है सिक्स्थ गुरु, गुरु हरगोबिंद सिंह जी ने। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन सी। जो गुरु हरगोबिंद जी हैं इनके मदर और फादर का क्या नाम था? तो वे है, इनके फादर हैं गुरु अर्जन देव जी और इनकी मदर है माता गंगा जी, ठीक है। और ये ज्योति जोत कब हुए थे, मतलब इनकी डेथ कब हुई थी? तो वे हुई थी इनकी 1644 में। Next question is who started Mansabdari system? तो किसने स्टार्ट किया था ये सिस्टम? तो ये किया था अकबर ने। बात करें अकबर की तो इनकी कॉरोनेशन कहाँ पे हुई थी? तो वे हुई थी कलानौर में। जब ये कितने साल के थे? फोर्टीन ईयर्स के थे, ठीक है। तब इन्हें गद्दी में बिठाया गया था। Question number twenty nine is in which year in which war Humayun was defeated by Sher Shah Suri and captured Gaur? तो ये कौन सी वॉर है? तो ये हुई थी आपकी बैटल ऑफ चौसा जो हुई थी 1539 में। तो इसका आंसर रहेगा option B. In what time does the ordinance issued by the governor has to be passed by the assembly? तो कितनी देर में पास होना चाहिए ये? तो ये होना चाहिए सिक्स वीक्स के अंदर अंदर। बात करें अगर हम ऑर्डिनेंस की तो सेंटर की बात करें तो वह आता है आर्टिकल 123 में, और अगर हम बात करें स्टेट की तो वह आता है आर्टिकल 213 में। Question number thirty one is where is Sher Shah tomb located? तो कहाँ पे है इसकी टॉम?
तो ये रहेगा आपका सासाराम, जो कि कहाँ पे है? बिहार के अंदर। Next question is the Hindenburg line is established between Germany and which country? तो ये कौन कौन सी कंट्री के बीच में है? जर्मनी और पोलैंड के बीच में। इसे हम याद कैसे रख सकते हैं? तो देखिए पी से पी, पोलैंड से पी और जर्मनी कहाँ से स्टार्ट होता है? जी से। तो ये बना पीजी। तो पीजी में बच्चे मोस्टली क्या खाते हैं? बर्गर। तो आप इसे ऐसे याद रख सकते हैं, ठीक है। Question number thirty fourth is which of the following boundary line separates India and Pakistan? तो वे है रेडक्लिफ लाइन। तो इसका आंसर रहेगा option D. Tomb of which great man is called Shantivan? तो किसकी टॉम को कहा जाता है शांतिवन? तो वे कहा जाता है हमारे former first prime minister of India को। तो वे कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। Question number thirty six is where does the tomb of which great man to go to Vijay Ghat? तो विजय घाट किसकी टॉम को कहा जाता है? तो वे कहा जाता है लाल बहादुर शास्त्री जी की। इनका बर्थ आता है टू अक्टूबर को, और टू अक्टूबर को किसका आता है साथ में बर्थ? तो वे हो, वे आता है आपका महात्मा गांधी जी का, ठीक है। लाल बहादुर शास्त्री की अगर हम बात करें तो इन्होंने कौन सा स्लोगन दिया था? जय जवान जय किसान का, ठीक है। Question number thirty seven is after Alexander's death the eastern part of his empire fell under whom? तो किसके अंडर आया था ईस्टर्न पार्ट? तो वे आया था सेल्यूकस निकेटर के अंदर। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. What is Jain literature called? तो क्या कहा जाता है? तो वे कहा जाता है अगामस। तो इसका आंसर रहेगा आपका option D. Question number thirty nine is desire is the cause of all sufferings, which religion, which religion is promoting it? तो कौन सा रिलीजन इसे प्रमोट करता है? तो इसका आंसर रहेगा आपका option A, Buddhism. Question number forty is in which are the stories of Buddha's birth and his previous birth compiled? तो किसके अंदर लिखी गई हैं ये? तो वे लिखी गई हैं ज, ये आपकी ज, जताका स्टोरीज के अंदर। तो इसका आंसर आएगा आपका ऑप्शन डी। बात करें अगर हम बुद्धा जी की, तो लॉर्ड बुद्धा का बर्थ प्लेस कहाँ पे है? तो वे है लुम्बिनी, जो कि कहाँ पे है? नेपाल में, ठीक है। और जो इन्होंने अपना पहला सरमन दिया था वे कहाँ दिया था? तो वे दिया था सारनाथ में। और कहाँ पे ये समाये थे? तो ये समाये थे आपके कुशीनगर में, ठीक है। तो इसे आप याद रखना। Question number forty one is the Chambal river flows through which states? तो जो आपकी चंबल रिवर है ये कौन-कौन सी स्टेट में से फ्लो होती है? तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन बी। तो ये जाती है आपकी यूपी, मध्य प्रदेश और राजस्थान के बीच में से, ठीक है। Question number forty two is which river is not flowing towards the Arabian Sea in the west direction? तो कौन सी रिवर नहीं जाती आपकी वेस्ट डायरेक्शन में? तो वे है आपकी कावेरी, क्योंकि ये जाती है आपकी बे ऑफ बंगाल में। और बे ऑफ बंगाल कौन सी साइड में है? ईस्टर्न साइड में।
Question number 44 is the tomb of which great man is called Uday Bhoomi? तो उदय भूमि किसकी टॉम को कहा जाता है? तो वे कहा जाता है K R Narayan. Question number forty fifth is Karm Bhoomi किसकी टॉम का नाम है? तो वे है, इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए शंकर दयाल शर्मा जी की। Question number forty seven is Samta Sthal किसकी टॉम को कहा जाता है? तो वे कहा जाता है इंदिरा गांधी जी की। तो इसका आंसर रहेगा option B. The tomb of which great man is called Narayan Ghat? तो वे कहा जाता है गुलजारी नंदा की टॉम को। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए। इंडिया और चाइना के बीच में कौन सी लाइन आती है? तो वे आती है आपकी मैकमोहन लाइन, जो इंडिया और आपकी चाइना को सेपरेट करती है। Question number fifty is which of the following articles provide for right to equality? तो ये आता है आपका आर्टिकल 14 में। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Question number 51 is can the fundamental rights of Indian citizens be suspended? तो इनके फंडामेंटल राइट्स को सस्पेंड किया जा सकता है? तो हाँ, ये किया जा सकता है। किस टाइम पे? तो वह किया जाता है आपका, तो ये रहता है आपका ड्यूरिंग नेशनल इमरजेंसी के टाइम पे। सिर्फ आपका आर्टिकल 20 और जो 21 है इसे सस्पेंड नहीं किया जाता। Question number 52 is who among the following implemented the state abduction policy? तो ये किसकी पॉलिसी है? तो इसे कहते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, जो कि लाया था लॉर्ड डलहौजी, और जो पहली स्टेट एनेक्स की गई थी वे थी आपकी Satara. Question number 53 is who founded the Ramakrishna Mission? तो ये फाउंड किया गया है स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए। इनकी बर्थ एनिवर्सरी आती है आपकी ट्वेल्थ जैन को, और इस दिन क्या मनाया जाता है? National youth day. Question number 54 is during Lord Curzon viceroy which of the following events did not happen? तो कौन सी चीज़ नहीं देखने को मिली थी लॉर्ड कर्जन के टाइम पे? तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन सी, क्योंकि जो आपकी आईएनसी की फॉर्मेशन हुई है ये हुई है 1885 में, तो उस टाइम पे आपके जो वाइसरॉय हैं वे लॉर्ड कर्जन नहीं थे। Question number 55 is in which country did the ideology of fascism develop? तो ये कौन सी कंट्री में डेवलप हुई है? इटली में। Question number 56 is where is the city of Tashkent? तो ये कहाँ पे है? तो ये कैपिटल है उज़्बेकिस्तान की, और उज़्बेकिस्तान के साथ हम कौन सी मिलिट्री एक्सरसाइज करते हैं? तो उसका नाम है Dustlik. Question number 57 is who led Vietnam's independence movement? तो किसने स्टार्ट की है ये मूवमेंट? तो ये की है, इसका आंसर रहेगा आपका option D, Ho Chi Minh.
Question number 58 is Gurushikhar of the Abu Hills is the highest peak of which mountain range? तो ये है अरावली की, और जो अरावली है ये कौन कौन सी स्टेट में से जाती है? तो ये जाती है दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान एंड गुजरात में से पास होती है। ठीक है। Question number 59 is which of the following is the state whose international borders meet three countries? तो कौन सी है? तो ये है आपके अरुणाचल प्रदेश। इसके साथ कौन कौन सी कंट्री का बॉर्डर टच होता है? ईस्ट साइड टच होता है म्यांमार का, नॉर्दर्न साइड रहता है चाइना का और वेस्ट साइड रहता है भूटान का। Question number 60 is McMahon line is established between India and, तो इसका आंसर रहेगा चाइना। इंडिया और चाइना के बीच में मैकमोहन लाइन देखने को आपको मिलेगी। Next question is the tomb of which great man is called Mahaprayan Ghat? तो किसकी, आ, किसका है ये टॉम? तो इसका आंसर रहेगा आपका option A doctor Rajendra Prasad. ये हमारे पहले प्रेसिडेंट हैं इंडिया के। Question number 62 is the tomb of which great man is called Abhay Ghat? तो किसके टॉम को ये कहा जाता है? तो ये कहा जाता है मोरारजी देसाई की टॉम को। तो इसका आंसर रहेगा option B. Who is the founder of Pataliputra the major city of India? तो ये है इसके फाउंडर उदयन। ठीक है, तो इसका आंसर रहेगा option B. Next question is with which country is the terrorist organisation al Qaeda related? तो ये है अफगानिस्तान के साथ रिलेटेड। तो इसका आंसर रहेगा option D. Next question is which of the following Indian served as the president of International Court of Justice? तो कौन, किन्होंने सर्व किया है? तो वे किया है जस्टिस नागेंद्र सिंह ने। तो इसका आंसर रहेगा option A. In which state of India is the High Court of Andaman and Nicobar Islands located? तो ये देखने को मिलेगी आपको कोलकाता में, जो कि कैपिटल है किसकी? वेस्ट बंगाल की। Next question is in whose reign did Mughal Mughal painting achieve its hegemony? तो किसके टाइम पे मुगल पेंटिंग्स बिल्कुल ऊपर चली गई थी? तो वे गई थी जहांगीर के टाइम पे। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन सी। इनके टाइम पे जो मुगल पेंटिंग्स हैं ये काफ़ी फ्लरिश की थी। Next question is who was the architect to design the Taj Mahal? तो कौन है वे आर्किटेक्ट? तो उनका नाम है Ustad Ahmad Lahori. Question number 69 is where is Shahjahan tomb? तो ये देखने को मिलेगी आपको आगरा में। How old was Akbar at the time of coronation in Kalanaur? तो कितने साल के थे तब ये? तो तब थे ये 14 ईयर्स के। तो यहाँ पे हमारा ये ख़त्म होता है आज का सेशन। आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा हो। Thank you so much for watching this session.